प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद और नेवर मिस अनादर अपडेट देश की सबसे बड़ी दुरसंचार कमपणी वोड़ाफून आइडिया लिमिटेड रिन की गंबीर इस्थिति में है जिसके अंतरकर अधिकान सरेन स्पेक्टरम पर सरकार की और से है वोड़ाफून आइडिया लिमिटेड के मुच्छ प्रोध्योगी की अधिकारी विशंत बोरा ने एक इंटर्वियो के दौरान कहा कि इस टेलिकॉम कमपणी के पास अच्ट अधिक स्पेक्टरम है साथे साथिया कमपणी आगले स्पेक्टरम निलामी में भाग लेने वाले है क्योंकि इस नई कमपणी को स्पेक्टरम प्राप्त करने की सक्त जरुरत है और इस नई कमपणी को आगामी निलामी में भाग लेने की जरुरत नहीं है क्योंकि इस नई कमपनी को स्पेक्टरम प्राप्ट करने की सक्त जरूरत नहीं है वोरा ने अपने बयान में ये भी कहा कि Vodafone Idea Limited जून 2020 तर अपने लख्च को हासिल कर लेगी जिसके अंतरगत पूरे देश में Vodafone India और Idea Cellular के नेटवर्क को पूरी तरह से विलाई किया जाएगा जिसके अंतरगत कमपनी को High Speed Data मिलेगी बोरा का ये भी कहना था कि तीन बड़े समानानतरन कारिक्रम चल रहे हैं जिसमें पहला अतरिक्त स्पेक्ट्रम का उपियोग है और दूसरा नेटवर्क पर नई छमता जोड़ी जा रही है साथे साथ ये कमपनी एक बड़े पैमाने पर परिवर्तन कारिक्रम भी चला रही है जिसके अंतरगत 5G की लॉंच आने वाले साल में की जा सकती है उनका ये भी कहना था कि हम एक प्रोग्रामेबल नेटवर्क बना रहे हैं जिसमें बड़े पैमाने पर कलाउड परिनियोजन, एज कम्प्यूटिंग और कई नई टेक्नोलोजी सामिल है हमारे पास देश में सबसे बड़ी FDD स्पेक्टरम है जिसके अंतरकत पूरे देश में 800 MHz स्पेक्टरम है जो किसी और के मुकाबले काफी जादा है इसके अलबा हम डाइनामिक स्पेक्टरम रिफामिन करने वाले दुनिया के पहले ओपरेटर हैं और हम इसे जल्दी देश भर में एक बड़े पैमाने पर तैनात कर रहे हैं हमने अब तक 14 सरकिल पूरे कर लिये हैं देश के 38% जीले अब समय की थो गये हैं वहीं स्पेक्टरम करी 52% समय की थो चुका है मूल रूप से बिले के समय यह कहा गया था कि यह तीन साल का लंबा कारिक्रम होगा और जून 2020 तल हमारे निवेसकों को दी गई प्रतिवद्धता को पोरा करने के लिए हम ट्रेक पर हैं